डियर cma institute, आपसे कुछ रिक्वेस्ट करी गई थी और आपने अभी तक उसके ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया है, तो प्लीज़ आप स्टूडेंट्स का टाइम वेस्ट मत कीजिए और कुछ बातों के ऊपर एक्शन ले लीजिए। एक बार आप शायद भूल गए होंगे तो मैं बातें आपके सामने दोबारा रख देता हूँ। कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट एरियाज है, बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसर्न्स है जिनकी वजह से बच्चे परेशान हैं। अगर आप बच्चों की प्रॉब्लम को समझ सकते हो तो प्लीज़ उसके ऊपर एक्शन लो। सबसे पहली चीज़ सर, आप लोगों ने टाइपिंग का जो इंट्रोड्यूस कर दिया कि एमसीक्यू में टाइपिंग करनी है, वो बिल्कुल इलॉजिकल है। उस टाइपिंग को प्लीज़ आप लोग खत्म कर दीजिए। प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स में आपको वर्किंग नोट्स भी चाहिए। वर्किंग नोट्स में आपने अपना फॉर्मेट दे दिया। आप खुद सोचो कि कोई भी बच्चा आपके फॉर्मेट के हिसाब से वर्किंग नोट्स थोड़ी ना बनाएगा। वर्किंग नोट्स का क्या आप लोग मतलब जानते हो? वर्किंग नोट्स का मतलब होता है कि कैलकुलेशंस, कि जो भी बच्चा आंसर प्रेजेंट कर रहा है उसके लिए वो अपनी वर्किंग्स क्या कर रहा है। तो वर्किंग्स हमेशा स्टूडेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से रहती है, उसके अपने हिसाब से रहती है। आप कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हो कि वर्किंग नोट्स बच्चा आपके हिसाब से दे? ये तो आप बच्चों को क्या कहते हैं, रटवाने की कोशिश कर रहे हो चीजों को। आप सोचो कभी प्रैक्टिकल सब्जेक्ट रटा जा सकता है? नहीं रटा जा सकता। उसमें बच्चों को बिल्कुल कॉन्सेप्चुअल नॉलेज चाहिए। अब अगर आपको कॉन्सेप्चुअल नॉलेज टेस्ट करनी है तो आप सारे पेपर्स को हंड्रेड परसेंट एमसीक्यूज क्यों नहीं कर देते? प्लीज आप लोगों को इन दो चीजों पे, सबसे ज्यादा इन दो चीजों पे आपको एक्शन लेने की जरूरत है। आपको टाइपिंग स्पीड खत्म कर देनी चाहिए और वर्किंग नोट्स खत्म कर देना चाहिए। पूरा का पूरा पेपर आप लोग हंड्रेड परसेंट एमसीक्यूज बना दो। और क्यों नहीं बना सकते, दिक्कत क्या है? आप लोगों से अच्छा एग्जाम पैटर्न सीबीएसई ने सेट कर दिया। सीबीएसई भी पहली बार, क्योंकि मेरे पास कुछ सीबीएसई के भी बच्चे हैं, तो सीबीएसई भी पहली बार सर एमसीक्यूज ले रहा है, ऑनलाइन एग्जाम ले रहा है। तो उन्होंने इतना बढ़िया एग्जाम पैटर्न सेट किया है। उनके आप एक बार एमसीक्यू को देख तो लो, कोई आप छोटे बड़े नहीं हो जाओगे। एक बार आप उनके एमसीक्यूज को देखो, कितने बढ़िया तरीके से उन्होंने एमसीक्यू इंसर्ट करे हैं। उनके क्वेश्चंस का लेवल देखो आप, केस बेस्ड एमसीक्यूज उन्होंने बनाए, आप भी केस बेस्ड एमसीक्यूज बना सकते हो। Reason and assertion related questions उन्होंने बनाए, आप भी reason and assertion related questions बना सकते हो। तो प्लीज आप लोगों को अपने पेपर पैटर्न को रिवाइज करना चाहिए, अपने पेपर पैटर्न को चेंज करना चाहिए। और ऐसा ना हो सर आप लोग पेपर पैटर्न चेंज कर रहे हो और आप बच्चों को एक हफ्ता पहले बता रहे हो, दस दिन पहले बता रहे हो, नहीं, आपको कम से कम एक महीने का टाइम, एडिक्वेट टाइम बच्चों को देना पड़ेगा। तो इसके लिए मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा, क्योंकि आप लोगों को भी पता है सर सीए के एग्जाम cma के साथ क्लैश हो रहे हैं, तो आपको अपनी एग्जाम की डेट्स को आगे बढ़ा लेना चाहिए। आपको अपनी प्लीज एग्जाम की डेट्स को आगे बढ़ाने चाहिए। आप आराम से जनवरी 2022 में एग्जाम करा लो, उससे ज्यादा लेट नहीं, क्योंकि बच्चों का पहले ही बहुत टाइम खराब करवा चुके हो आप लोग। आप जनवरी 2022 में एग्जाम करवा लो, लेकिन एग्जाम प्रॉपर तरीके से, प्रॉपर अच्छे तरीके से आप एग्जाम कराओ, अपने पेपर पैटर्न को चेंज करो, हंड्रेड परसेंट उसे एमसीक्यूज करो। और हमें एक मॉक टेस्ट नहीं चाहिए, हमें एटलीस्ट तीन मॉक टेस्ट चाहिए। चलो अगर तीन नहीं निकाल सकते तो दो तो मॉक टेस्ट निकालो। एक आपने मॉक टेस्ट डाल दिया, वो भी बिल्कुल बेकार घटिया तरीके से आप लोगों ने मॉक टेस्ट दिया। अब आप उम्मीद करते हो कि सर बच्चा उसे प्रैक्टिस करके एग्जाम में देने चला जाए, बच्चा उससे तो और कंफ्यूज हो गया। आपकी स्टडी मैट में आप खुद खुद पता है स्टडी मैट में कुछ आपकी चीजें अपडेटेड हैं, इतने एरर स्टडी मैट में, हर क्वेश्चन में एरर, हर एरिया में एरर, उसको कौन ठीक करेगा?
वो तो हम आपसे डिमांड कर ही नहीं रहे, उसको तो भूल ही जाओ, उसके ऊपर मैं बाद में आऊंगा। स्टडी मैट के ऊपर भी एक क्वेश्चन उठाना है, वो बात की बात है। फिलहाल जो एग्जाम का एरिया है उस एग्जाम के एरिया को सुधारो, कम से कम दो या तीन मॉक टेस्ट पेपर बच्चों के लिए बनाओ सो that वो प्रैक्टिस कर सके, और पूरा का पूरा पेपर आपको हंड्रेड परसेंट एमसीक्यूज करना चाहिए, और आप अपनी एग्जाम की डेट्स को थोड़ा बहुत और आगे लेके चले जाओ। एटलीस्ट एक महीने की एक्सटेंशन आप लोगों को जरूर देनी चाहिए। और कुछ ऑप्ट आउट के पीछे भी बच्चों के क्वेश्चन आते हैं तो आपको क्लैरिफिकेशन देनी चाहिए कि भाई ऑप्ट आउट स्कीम का क्या होगा। और एक ये क्लैरिफिकेशन और दे दो कि ऑनलाइन एग्जाम लोगे या ऑफलाइन हो गए। अभी भी कुछ बच्चों को लग रहा है सर ऑफलाइन एग्जाम भी हो सकते हैं, लेकिन मुझे पता है सर आप लोग ऑफलाइन एग्जाम नहीं करवा सकते, आप ऑनलाइन ही एग्जाम कराओगे तो आप ऑनलाइन कराओ। लेकिन मार्क माय वर्ड्स, आपको प्लीज इन बातों को कंसिडर करना पड़ेगा कि ये मजाक नहीं चल रहा कि अभी आप ऑनलाइन ले लोगे, दो तीन अटेम्प्ट आपने ऑनलाइन चला लिए फिर आपने ऑफलाइन कर दिया, ऐसा नहीं होगा। अगर आपको ऑनलाइन चलाने हैं तो फिर उसको आप कंटिन्यू ऑनलाइन ही रखना है आपको हमेशा। आपको अपने आप को अपडेट करना पड़ेगा। बच्चे तैयार है ऑनलाइन एग्जाम देने के लिए, लेकिन आपको भी अपनी अपडेशन चाहिए। आप एकदम से अपने डिसीजंस को बच्चों के ऊपर थोप नहीं सकते कि भाई ये आपने डिसीजन लिया और एकदम से आपने बच्चों के ऊपर इंप्लीमेंट करा दिया। नहीं, पहले खुद तो इंप्लीमेंट करो उसे, तभी तो आप बच्चों से उम्मीद कर पाओगे। तो प्लीज ये कुछ बातें हैं जो आपको कंसिडर करनी चाहिए। इस समय बहुत ज्यादा सीरियस सिचुएशन है, बहुत ज्यादा सिंसियर सिचुएशन है, बच्चे बहुत ज्यादा परेशान है, उनका टाइम, एक एक टाइम, एक एक मोमेंट, एक एक मिनट बहुत कीमती है। तो प्लीज आप लोग उस, उनके टाइम की वैल्यू करो और जल्दी से जल्दी इनके ऊपर कुछ अच्छे डिसीजंस लो। और जितने भी मेरे स्टूडेंट्स हैं, मैं आप लोगों से सर यही डिमांड करूंगा, जितनी भी मैंने बातें आपको बोली हैं ये सारी एक मेल बनाकर आप इंस्टीट्यूट में मेल कर दो। जितनी भी मेल आईडी आपको इंस्टीट्यूट की दिखती है सब पे मेल करो, हर दूसरे तीसरे दिन मेल करो, तब जाके इंस्टीट्यूट सुधरेगा। और इस बार सर हम लोग सुधरवा के रहेंगे, ठीक है जी। चलिए फिर आई होप आप मेरी बातों को जरूर कंसिडर करोगे एंड इसके ऊपर जल्दी से जल्दी एक इमीडिएट एक्शन लिया जाएगा। Thank you very much, bye bye.